हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं savita, welcome to my channel. Butter paneer बनाने के लिए हमने लिया आधा किलो paneer, एक चम्मच कसूरी मेथी, एक चम्मच लाल मिर्च पाउडर, मलाई, पाँच टमाटर, रेड चिली फोर, दालचीनी, जिंजर और बे लीफ और लिया है कैश्यू नट। तो हम चलिए अभी हम शुरू करते बनाना। हमने कढ़ाई को गरम कर लिया है, उसमें दो चम्मच हमने ऑयल डाल दिया है, एक चम्मच मैं घी डालूँगी। अब इसको गर्म होने के बाद हम इसमें डालेंगे सारे इंग्रेडिएंट्स, जैसे कि तेज़पत्ता, दालचीनी, लाल मिर्च और ये है अदरक। इसको हम मिक्स कर लेंगे। अभी हम डालेंगे टमाटर। टमाटर डालने के बाद हम काजू को भी डाल देंगे इसी में। इसको थोड़ा मिक्स कर लेंगे। इसको हम पाँच मिनट फ्राई कर लेंगे। फ्राई करने के बाद इसमें हम एक गिलास पानी डालेंगे। एक गिलास पानी डाल के इसको फिर से मिक्स कर लेंगे। मिक्स करने के बाद हम इसे दस मिनट तक मीडियम फ्लेम पर पकाएंगे। जब ये पक जाएगा, हम इसे बीच-बीच में चेक भी करते रहेंगे, चलाते भी रहेंगे। दस मिनट जब हो जाए उसके बाद हम इसे प्लेट में निकाल लेंगे, इसको ठंडा कर लेंगे और इसमें जितने भी बे लीफ, लाल मिर्च और दालचीनी इसको अलग कर लेंगे, इसको नहीं मिलाएंगे इसमें। और इसका पेस्ट बना के, ये देखिए पेस्ट बन गया। अब दोबारा हम कढ़ाई गरम कर लेंगे। दो चम्मच हमने हमने इसमें तेल डाल दिया है और ये एक चम्मच हमने बटर डाल दी है। अब हम इसमें डालेंगे लाल मिर्च पाउडर एक चम्मच, जिंजर कद्दूकस करके मैंने डाल दिया है। अभी हम इसको चला लिया हमने। अब इसमें हम डालेंगे गरम मसाला एक चम्मच, सॉरी आधा चम्मच गरम मसाला और इसमें कसूरी मेथी डाल देंगे एक चम्मच। अभी हम ये जो पेस्ट बना हुआ है इसको इसमें डाल करके हम चला देंगे, इसको चलाते रहेंगे। अब हमने इसमें डाल दिया है शुगर एक चम्मच और टेस्ट के अकॉर्डिंग हमने नमक डाल दिया है। अब इसको भी हम मिक्स कर लेंगे अच्छी तरह से। अब हमने ये डाल दी है मलाई। मलाई डाल के मिक्स कर लिया। मलाई डालने के बाद अभी हम इसको दो मिनट तक पकाएंगे। पकाने के बाद हम इसमें थोड़ा पानी डालेंगे। आप चाहे अपने पेस्ट के अकॉर्डिंग आप पानी डाल सकते हैं। अब हमने मटर ये बटर डाल दिया है। बटर डालने के बाद अभी हम लास्ट में paneer डालेंगे। <clears throat> अब इसको हम पाँच मिनट तक मीडियम फ्लेम पर, मीडियम से लो फ्लेम पर पकाएंगे। ये देखिए हमारा रेडी हो गया बटर paneer. ये रेसिपी आपको कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा ताकि मैं ऐसी रेसिपी लेके आपके लिए और रेसिपीज़ लेके आ जाऊँ। Thank you.